Hi everyone, welcome back to the my channel. My name is Anil और Angular की इस video के अंदर बात करने वाले हैं कि हम parent से child component के अंदर डाटा ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं। देखो, जब हम कोई भी component बेस्ड लाइब्रेरी या फिर फ्रेमवर्क पर काम कर रहे होते हैं, जैसे कि Angular और रिएक्ट होते हैं, तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि हमें दो component के अंदर में डाटा शेयर करना पड़े, राइट। अब एक component parent भी हो सकता है, चाइल्ड भी हो सकता है, और ये भी हो सकता है कि हमें parent से चाइल्ड में डाटा ट्रांसफ़र करना हो और चाइल्ड से parent में डाटा ट्रांसफ़र करना हो। इस video के अंदर हम देखेंगे कि parent से चाइल्ड में कैसा डाटा डाटा जाएगा, और जो एक और आने वाली नेक्स्ट video है उसमें देखेंगे कि हम चाइल्ड से parent में डाटा कैसे कर सकते हैं, इसका रिवर्स जो भी video बन रही है इसका, राइट। तो सबसे पहले इस video के पॉइंट्स देखते हैं। ये कुछ इस video के पॉइंट्स हैं। सबसे पहले हमें एक component बनाना है यूजर्स component करके, और बाद में उसको हम child component बना देंगे जो हमारा app component है उसका, और फिर हम पास करेंगे data app component को ऐड कम, app component में से child component में, यानी कि यूजर्स component में, और बाद में child component के अंदर वो डाटा जाके डिस्प्ले कर देंगे, राइट। सो सबसे पहले मैं कमांड लाइन के ऊपर जाता हूँ और एक यूजर्स component बनाता हूँ। सो यहाँ पे एक और टैब ओपन करता हूँ और लिखता हूँ N G, G for generate, C for component और component का नाम। मैं इसका नाम लेता हूँ यूजर्स, और जैसे ही मैं इसको हिट करता हूँ तो आप देख सकते हो कि एक और component बन गया हमारा जिसका नाम है यूजर्स यहाँ पे, राइट। सो अब मैं इसको यूज़ कैसे कर सकता हूँ ये मैं आपको दो तीन video में पहले ही बता चुका हूँ, बट अगेन हम इसकी बात करते हैं। हम इसका सेलेक्टर होगा जो app dot component dot T S में, इसको हमें एज एन टैग यूज़ करना है जहाँ भी हमें इसको डिस्प्ले करना हो। तो हम इसको app dot component dot H T M L में यहाँ पे डिस्प्ले कर रहे हैं, तो यहाँ पे लिखूंगा ऐप यूज़र्स, राइट। और जैसे ही अब मैं इसको यहाँ पे देखता हूँ तो आप देख सकते हो यूज़र वर्क्स ऑलरेडी लिखा हुआ आ गया, ग्रेट, क्योंकि इसके अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है, राइट। और अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे एक एच थ्री टैग लेता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ child component, ठीक है। अब इसको मैंने child component बना दिया और जो एक्स्ट्रा ब्रैकेट ब्रैकेट है इसको भी हटा दिया। अब मैं क्या करता हूँ, app component के अंदर कुछ डाटा सेंड करता हूँ यहाँ से बेसिकली चाइल्ड के अंदर, राइट। तो सबसे पहले मैं एक प्रॉपर्टी डिफाइन कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं एक नॉर्मल नेम भेजूंगा और बाद में एक ऑब्जेक्ट भेजूंगा, राइट। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ डेटा ही ले लेता हूँ इसका नाम, और यहाँ पे इसका नाम ले लेता हूँ लेट से anil Sidhu, राइट। और अब मैं वापस से आता हूँ app dot component dot H T M L file के अंदर और यहाँ पे मैं प्रॉपर्टी का नाम, जो प्रॉपर्टी मैं Child component में इसको एक्सेस करने वाला हूँ, राइट। सो मैं यहाँ पे कर देता हूँ हीरो, मैं हीरो नाम से एक्सेस करना चाहता हूँ, दैट्स ग्रेट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको जैसे प्रॉपर्टी बाइंडिंग करते हैं ऐसे इसको हमें यूज़ करना है, राइट। और अब यहाँ पे आके मैं इसको सेंड कर सकता हूँ डेटा इस तरीके से। तो अब जो Child component का काम था उसका काम शुरू होता है। पेरेंट ने अपना काम कर दिया, डेटा चाइल्ड को ट्रांसफर कर दिया, राइट। सो हम अब parent component में नहीं, अब हम जाते हैं Child component के अंदर। Child component के टी एस फाइल में जानी है, जाना है आपको, और सबसे पहले यहाँ पे इंपोर्ट करना है इनपुट, राइट। सो बेसिकली एक डेकोरेटर होता है और यहाँ पे आप लिखोगे at the rate, at the rate input और एज एन फंक्शन, और जो हमें वहाँ से हमने गेट करा है उसका नाम लिखेंगे, राइट। जो हमने यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी डिफाइन करी थी, हमने इसकी प्रॉपर्टी डिफाइन करी थी हीरो, सॉरी यहाँ पे, राइट। सो अब हम यहाँ पे आके यहीं पे लिखेंगे हीरो, यानी कि हमें हीरो प्रॉपर्टी है वो एज एन इनपुट लेनी है। अब इनपुट कहाँ से मिलेगा? parent component से, सिंपल। सो अब जो है हीरो है इसको मैं यहाँ पे ऐप में आऊँगा और चाहूँ तो अब जो Child component मैंने लिखा हुआ है इसकी बराबर कोई एक और एच फोर टैग बना देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ हीरो, राइट। और देखते हैं कि हमें क्या मिला। आप देख सकते हो कि हमारे पास नाम आ गया, परफेक्ट। अगर आप अब पेरेंट को component डॉट टी एस से anil sidhu की जगह कुछ और करोगे, लेट से पीटर, तो आपको वही वाला नाम मिल जाएगा, नो प्रॉब्लम। ये एक नॉर्मल ऑब्जेक्ट हो गया, वेरिएबल हो गया। अब लेट से मैं कुछ ऑब्जेक्ट के अंदर भेजना चाहता हूँ, लेट से name Bruce is 25, perfect. So जैसे ही हमने ये दोनों चीज़ें भेजी, अब देखोगे यहाँ पे ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट आ गया, राइट, क्योंकि अब ये ऑब्जेक्ट बन गया। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब आपको जाना है user dot component dot H T M L के अंदर, सॉरी यहाँ पे, और यहाँ पे हीरो डॉट नेम लिख सकते हो। तो अब ये इजीली सक्सेस कर लेगा। और सेम तरीके से आप चाहो तो यहाँ पे हीरो की एज भी दिखा सकते हो, राइट, परफेक्ट। सो इस तरीके से हम Child component के अंदर डाटा गेट कर सकते हैं parent component में से। और लेट से अगर आपको ये डिस्प्ले नहीं करना है, आपको नॉर्मल यूज़ करना है इसको Child component के अंदर, तो आप इसको यहाँ पे कंसोल भी करवा सकते हो, राइट। कंसोल डॉट वॉर्न या फिर कंसोल डॉट लॉग यूज़ कर लो और यहाँ पे लिखोगे दिस डॉट हीरो, राइट। और अब हम कंसोल ओपन करते हैं इसकी, और यहाँ पे आपको ये ऑब्जेक्ट मिल गया, राइट। तो आपको एच टी एम एल फाइल के अंदर भी मिल गया और टी एस फाइल में भी डाटा मिल गया। तो इस तरीके से हम parent से चाइल्ड के अंदर डाटा ट्रांसफ़र कर, कर सकते हैं। और देखो इसी तरीके से रीयूजेबल component भी बनते हैं। अगर मान लो काफ़ी सारे यूज़र होते और मुझे कुछ इसकी रीयूजेबिलिटी करनी होती तो मैं अब इसको रीयूज़ करके दिखाता। शायद आने वाली वीडियो के अंदर मैं पहले जो ये Child component बनाया है इसको रीयूज़ करके दिखाऊंगा, बार बार यूज़ कैसे करते हैं, ताकि आपको अभी जस्ट मुझे ध्यान आया कि हम ऐसी वीडियो बना सकते हैं। और उसके बाद में मैं वीडियो बनाऊंगा कि आप चाइल्ड टू parent को डाटा कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो, right. So thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि अभी Angular और उसका Angular मटीरियल और फिर रिएक्ट की new videos with project PWA बहुत कुछ आने वाला है। So bye bye, take care.